तो फिर सिए एक बड़ी खबर आपको इस बीच बता दें जो आपको बताएं कि केंदर की बीजेपी सरकार ने अपने राज्य सभा सांसदों को विप जारी कर दिया है ताकि राज्य सभा में जो बिल है अगर वो पेश किया जाए जो आधार को वोटर कार्ड से लिंक करने का बिल है उसमें दोनों तरफ से बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों तरफ से सांसदों को विप जारी कर दिया गया है ताकि वो सदन में मौझूद रहे जब इस पर चर्चा हो और हमारे साथ डोला सेंट, टीमसी सांसद जो हमारे साथ जुड़ रहे है डोला जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने की लगातार हम कॉंग्रेस और जो है कि नेशनल नेशनल नेताओं से भी हमने बातचीत की आपसे जाना चाहेंगे कि आखिर खास तौर पर अगर संक्षिप में आपसे जाना चाहेंगे वो क्या मुद्दे है जिसको लेकर इस बिल को लेकर आप लोग खास तौर पर विरोध कर रही है देखिये हमारा देश बहुत पॉपूलेशन का देश है यह 135 करोर का पॉपूलेशन का देश है तो इदर का ना ताना शाही तुगलक शाही तरह डाइनस्टी कभी नहीं फीट करेगा वो मोदी जी सोचके हैं कि वो है तो मुम्किन है मोदी है तो मुम्किन है इसलिए उसका मुन में जो आता वो कर लेते हैं देखिए आप दी मॉनेटाइज़ेशन किया उसके बाद क्या हुआ एक भी कालाधन वापस नहीं आए लेकिन हमारा देश सो सिटीजन मर गया है कातार में खड़ा हो के अभी देखिए एनर्सी बोल रहे है इतना घजब हुआ इतने सारे आदमियों को डिटेंशन कैप में मरना पड़ा आसाम में आभी बोल रहे है एनर्सी इंपलिमेंट नहीं करेंगे फार्म ला किया पंदरा इंटा में सारे साथ साथ तो किसानों का मौत हो गए अभी बोल रहे है फार्मला रिपील कर रहे है तो वो जो मनमर जी करते हैं यह भी आप आप रुख जाएए थोड़े दिन अग देखिएगा ओ पी एफ की साथ आधाल लिंक का भी जैसे आभी भी गैप है अरे गैप होना ही चाहिए क्योंकि पॉपूलिशन बहुत बढ़ा है वो सोचेंगे और दो मिनित में हो जाएगा यह कभी नहीं हो सकता ताइम लगेगा सोचना है सब को टाइम देना है सिलेक्ट कॉमिटी में जाना है डिसकास करना है वो किसको किछ नहीं मानते दस-दस मिनित में बील पास करा लेते जो जी का सवाल है यार यह वी दा पिपल आव इंडिया जैसे हमको कॉंसिटूशन पर लिखा वा था ना वो इस पिपल को भी कॉंसिडर नहीं करते तो यह पिपल उनको सला सिखाएंगे तो यह पिपल इलेक्शन तक रुख जाई है पिपल विल गीव गूट लेसे नो सबक सिखा लेकिन मेरा आपसे सवाल वही कि आखिर इस बिल को लेकर विरोध क्यों क्या कुछ मुद्दे हैं जो खटक रहे हैं जो नहीं चाहते कि यह बिल आगे चलके कानून बने इसके बारे माप मुझे बताईए यही है विरोध का मुद्दा कुछ डिस्काशन तो पहले होना चाहिए अच्छानक बिल लाएंगे पास मिलिक है जान पॉइंट पे है चलो पास करो ऐसे बिल पास होता है क्या यही मुद्दे है देमोक्राइट का मुद्दे थेंक यू जे तो डोला जी आपका शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए तो अलग ही जो मुख्य मुद्दे हैं हालंकि किस लिए इस बिल का विरोध किया जा रहा है इस पर वो बातचीत नहीं कर पाई लेकिन उनका कहना था कि लोक तंत्र में जो सरकार है जिसकी सरकार है अगर कानून में तब्दील कर देती है और इसका खामियाज़त सरकार को भुगतना पड़ेगा ऐसे एटीमसी की जो सांसेती वो भी कह रहे थी कि जो जनता है वो उन्हें इसके लिए बताएगी किस तरीके से ये बिल बनना चाहिए या फिर नहीं बनना चाहिए आगामी किस तरीके से ये बनना चाहिए आगामी